इंसान किसी भी काम को या किसी भी चीज़ को दोबारा क्यों करता है? या तो पहले वाले काम में कोई कमी रह गई हो, या फिर उस काम या उस चीज़ को बदलते समय के अकॉर्डिंग ढालने के लिए। पर अगर कोई इंसान 25 साल पुरानी चीज़ को दोबारा बनाए बिना किसी चेंज के, तो क्या रायता फैलता है, उसका एक बड़ा एग्जाम्पल है coolie number 1। Hello friends, मैं हुडी सिंह स्वागत करता हूं आपका अपने इस चैनल पर। अगर आप फर्स्ट टाइम मेरे चैनल पर आए हैं तो मूवी रिव्यूज़ और मूवी रिलेटेड न्यूज़ के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें एंड नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कर दें। This Varun Dhawan and Sara Ali Khan starrer Coolie number 1 is a remake of director David Dhawan's own 1995 movie Coolie No 1 starring Govinda and Karishma Kapoor, which again was a remake of a Tamil movie Chinna Mapillai. But that 1995 Coolie No 1 was a well-made, brilliantly acted and was a supremely entertaining movie. 2020 वाली Coolie No 1 start होती है with an animated kid version of Varun Dhawan, narrating his backstory as well as paying tribute to Manmohan Desai and Amitabh Bachchan, who made Coolie in 1983, which is the most popular movie where a coolie is the main hero of the movie. Jeffrey Rosario played by Paresh Rawal Goa में एक बड़े 7 स्टार होटल का मालिक है एंड अपनी दोनों बेटियों Sara played by Sara Ali Khan and Anjali played by Shikha Talsania की शादी खुद से भी ज़्यादा अमीर आदमी से कराना चाहता है। और जब पंडित जय किशन प्लेड बाय जावेद जाफरी एक मिडिल क्लास लड़के का रिश्ता लेके रोजैरियो के घर जाता है तो रोजैरियो उसकी इंसल्ट कर देता है। पर टू बी ऑनेस्ट, इतनी बुरी तरह तो रोजैरियो ने जय किशन की बेइज्जती भी नहीं की थी जितनी बुरी तरह और जितनी खतरनाक तरीके से जय किशन रोजैरियो को धमकी देता है। एक तरफ जय किशन सोच रहा होता है कि रोजैरियो की लड़की की शादी ऐसे लड़के से कराई जाए जो रोजैरियो का घमंड तोड़ेगा, और इधर साइड बाय साइड एंट्री होती है फिल्म के हीरो varun dhawan की as Raju Coolie with a fight scene. Fight का रीज़न, उसकी उम्र का बंदा उसे तू करके बोलता है और वरुण पीट पीट के उसकी थू थू कर देता है। जब पंडित जयकिशन राजू कूली का प्यार देखता है सारा की फ़ोटो के लिए, तो वो उसी को अपना हथियार बनाता है रोजैरियो का घमंड तोड़ने के लिए। और वो राजू कूली को सिंगापुर के राजा महेंद्र प्रताप का बेटा कुंवर राज प्रताप सिंह और खुद को उसका सेक्रेटरी जैक्सन बना के रोजैरियो के होटल में जाके स्टे करता है। डैम, जस्ट बिकॉज राजू जो कुंवर राज प्रताप बना हुआ है एक उम्र दराज कपल का लगेज उनके रूम तक छोड़ देता है कूली की तरह उठा के, सारा उससे सेट हो जाती है और शादी होने तक उनका स्मूचाथन शुरू हो जाता है। प्यार तो कहीं डेवलप होता ही नहीं दिखता इनके बीच, इट लुक्ड मोर लाइक पैसे की चमक। अब उनकी शादी हो जाती है और ये मुंबई चले जाते हैं। और जब रोजैरियो अपनी बेटी से मिलने आता है मुंबई और रेलवे स्टेशन पर अपने दामाद को देखता है कूली का काम करते हुए, तो राजू कूली बहाना बना देता है मिथुन की आवाज़ की मिमिक्री पर अपने कॉन्स्टिपेटेड एक्सप्रेशन देते हुए कि वो उसके दामाद कुंवर राज प्रताप का जुड़वा भाई राजू है। लालची रोजैरियो अपनी दूसरी बेटी अंजलि की शादी राजू कूली से कराने की जुगत में लग जाता है। और दूसरी तरफ राजू कूली राजू कूली और कुंवर राज प्रताप के रोल्स में move in and move out करता रहता है। राजू कूली ये दोहरी लाइफ कब तक और कैसे हैंडल करता है, रोजैरियो और सारा को राजू कूली की सच्चाई का पता चलता है कि नहीं, और अगर पता चलता है तो उसके बाद क्या होता है, ये देखने के लिए you can watch it on Amazon Prime.
पर मैं सजेस्ट करूंगा कि इससे बेटर है कि आप govinda वाली Coolie No 1 देख लो, एज ये मूवी ना सिर्फ सीन टू सीन कॉपी है बल्कि इसको डायलॉग टू डायलॉग कॉपी भी बोल सकते हैं ओरिजिनल की, apart from few changes here and there in dialogues. पर govinda वाली Coolie No 1 was pretty entertaining compare to this dud. इस फिल्म के मेकर्स और राइटर्स इतने लेजी हैं कि स्क्रीन प्ले और डायलॉग्स को टाइम के अकॉर्डिंग चेंज भी नहीं किया, सेम टू सेम उठा के चेप दिया है और ये भूल गए कि नकल के लिए भी अकल चाहिए होती है। अब कुछ सिनारियोस बताता हूँ इसी मूवी से। गोवा में वाइट यानी कि फॉरेनर इंजीनियर्स काम पर लगे हुए हैं एंड पंडित जयकिशन जाके बोलता है अगर कोई सिरफिरा आके आपको परेशान करे तो हमारे पास भेज देना, ये बोल के कि हम मालिक हैं। अबे गवर्नर हो क्या तुम, खुद नहीं भगा सकता वो? अबे यार ओरिजिनल में एक गांव में काम चल रहा था और वहाँ सदाशिव अमरापुरकर पूरी तरह डराता है कि कैसे गांव वालों की बेवकूफ़ी के चलते वो काम नहीं कर पाएगा और कैसे पहले एक इंजीनियर ने अपनी जान तक दे दी थी। वो था एक पिछड़ा हुआ गांव और ये है मॉडर्न गोवा जहां अंग्रेज़ों की तादाद बहुत है। अब ये बताओ, गोवा में 7 स्टार होटल का ओनर और उसकी वेल एजुकेटेड बेटियां get fooled easily by Photoshop की हुई पिक्चर्स और उन्हें गूगल चाचा के बारे में भी नहीं पता। कमाल करते हो David Dhawan जी। रोजैरियो सीधा गाड़ी लेके प्लेटफॉर्म पर आ जाता है राजू कूली को ले जाने के लिए। अबे पिताजी का प्लेटफॉर्म है क्या तुम्हारे? मुंबई के रेलवे प्लेटफॉर्म में पैदल घुसने के लिए भी प्लेटफॉर्म टिकट खरीदनी पड़ती है, किसी पिछड़े इलाके का प्लेटफॉर्म नहीं है। और मुझे नहीं लगता पिछड़े इलाकों में भी प्लेटफॉर्म पर गाड़ी सीधी ले जाके घुसा सकते हैं आप। अब सिंस ओरिजिनल मूवी में Karishma Kapoor अपने हस्बैंड के वापस आने की मन्नत मंदिर में मांगती है, तो इन्होंने एक क्रिश्चियन लड़की जो बात बात पर क्रॉस बनाती है उसको भी मंदिर की मन्नत मनवाई। मुझे तो नहीं लगता ऐसी लड़की का फर्स्ट रिएक्शन मंदिर की मन्नत होगा, पर कुछ भी चलता है धवन डुओ के लिए। डायलॉग्स भी उठा के मोस्टली पुरानी मूवी से चेपे हैं, जो एक्टर्स ना उस डेडिकेशन और सिंसेरिटी से डिलीवर कर पाए और ना ही काफ़ी सारे डायलॉग्स उसमें से इस टाइम में इस मूवी के लिए फिट बैठ रहे थे। और हाँ, जो न्यू डायलॉग्स ग्रेट फरहाद नोलन ने डाले हैं उसके कुछ एग्जाम्पल्स खुद देख लीजिए।
ये क्या?
घुटनासन।
घुटना सर?
जी पापा।
इससे क्या होता है?
इससे ना घुटन नहीं होती है।
Family that ढूंढोस together finds together.
या।
नहीं।
Wow, so innovative. David Dhawan के डायरेक्शन में भी धार मिसिंग थी। लव स्टोरी जो इंपॉर्टेंट पार्ट थी ओरिजिनल मूवी का डेवलप ही नहीं हो पाती है। देन कुछ रैंडम सीन्स भी थे, जैसे अचानक से पुलिस इंस्पेक्टर रात में रोजैरियो के घर में घुस के सोते हुए रोजैरियो को बोलता है कि राजू कूली ही कुंवर राज प्रताप है। वो सीन, वो सीन बिल्कुल आउट ऑफ प्लेस लगा। अब आते हैं एक्टिंग पर। मूवी शुरू होते ही कौन कितनी ज़्यादा ओवर एक्टिंग करेगा ये कंपटीशन शुरू हो जाता है। Paresh Rawal ग्रीडी तो दिखे हैं पर कहीं से भी इनोसेंट और एरोगेंट नहीं दिखे, रादर वो जोकर लग रहे थे जिसकी बात को कोई सीरियसली भी नहीं लेगा।
जहां Paresh Rawal ओवर एक्टिंग कर सकते हैं तो वरुण भाई साहब की तो एक्सपर्टीज है इसमें। एंड वो जो कॉन्स्टिपेटेड एक्सप्रेशन देता है मिथुन की मिमिक्री पर, वो तो और भी इरिटेटिंग लगता है।
बोतल नहीं, ये तो पूरा होटल है। नहीं पिएगा।
नहीं पिएगा?
नहीं।
पक्का नहीं पिएगा?
नहीं।
तेरे बाप को पिलाता हूं।
अरे अपन पिएगा। पापी जब देखो पाप की धमकी देता रहता है।
Jaaved Jaffery ने इम्प्रॉम्प्टू बोला था या स्क्रिप्टेड था पता नहीं, पर बोला बिल्कुल सही था, खुद सुनो।
अभी ओवर एक्टिंग मत कर।
पूरी मूवी में कहीं दिलीप कुमार की, कहीं शाहरुख की, कहीं सलमान खान की, मिथुन की मिमिक्री करते रहते हैं वरुण भाई साहब। अरे यार, ये कोई कॉमेडी सर्कस चल रहा है क्या? Rajpal Yadav जो sara ali khan के मामा बने हैं, बिल्कुल जेडेड और लेथार्जिक लगे हैं। वो जो स्पार्क होता था उनकी comic timing में, वो पूरी तरह मिसिंग था। Johny Lever also over act at certain places but was much better than others. The actor who provided me the most genuine laughs is Sara Ali Khan, पर unintentionally with her emotional scenes.
अरे आवाज तो डैडी जी की लग रही है।
डैडी है।
डैडी जी माफ कीजिए, मैंने आपको देखा नहीं।
तुम कूली, डैडी ने देख लिया था तुम्हें।
Music was good. दो superhit गाने तो ओरिजिनल वाले ही डाले थे, हुस्न है सुहाना और तुझको मिर्ची लगी तो मैं क्या करूं, और बाकी दोनों सॉन्ग मोनालिसा और हट जा सामने से आर ऑल्सो गुड। हालांकि वरुण एक एक्सीलेंट डांसर है, but at places where he try to copy govinda के एक्सप्रेशन इन डांस स्टेप्स, वहाँ ही फेल्ड, बिकॉज आप recreate नहीं कर सकते जो एक दूसरे एक्टर ने गाने को फील करके चेहरे पर लाया है, स्पेशली govinda, जो माना जाता है कि गाने में पूरी तरह बह जाते थे physically as well as mentally, rather than getting embroiled in the technicalities of dance steps. Sara lacked the grace that Karishma had for those massy songs and the dance steps involved in those massy songs. Background music बहुत ही बोरिंग और लेथार्जिक था। मूवी को और स्लो फील करवाता है despite it being just 135 minutes long. Action scene सही थे बट अगेन कॉपीड, एंड एक सीन तो काफी पॉपुलर भी हो गया है अपने शॉर्टी वीएफएक्स के लिए। मैं इस मूवी को 10 में से 2 स्टार्स दूंगा। It's completely avoidable stuff. And to sum up,
मैं क्या तुम्हें शक्ल से इतना बड़ा चू लगता हूं?
जैसा कि मूवी में कहा गया है कि पब्लिक के माथे पर चू नहीं लिखा धवन डुओ, सुधर जाओ, शॉर्टकट छोड़ो, ढंग से मेहनत करो। अगर आप ये मूवी देख चुके हैं तो share your opinion in the comment box below. अगर ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करना एंड शेयर करना ना भूलें। डिस्क्रिप्शन में दिए गए मेरे फेसबुक एंड इंस्टाग्राम पेजेस को लाइक करें एंड फॉलो करें। मिलते हैं जल्द ही एक और वीडियो के साथ।